एक चीज़ आपने सुना होगा, घर की मुर्गी दाल बराबर। अपने घर में जो भी चीज़ें आपको मिलती हैं उसके आप वैल्यू नहीं करते हैं, लेकिन वही चीज़ें अगर आपको बाहर मिल रही हैं तो हम उसे पैसे दे करके लेने लगते हैं और उसकी बहुत ज़्यादा कद्र करते हैं, इज्जत करते हैं। सेम उसी तरह का एक सिचुएशन ये भी बनता है कि जब हम एलोपैथी के ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं तो ये एलोपैथिक जो दवाइयाँ होती हैं उसका असर तो होता ही होता है, लेकिन इसका बुरा असर जो कि साइड इफेक्ट के रूप में दिखता है वो भी कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म पे आपके शरीर में दिखता ही दिखता है। तो अगर फर्टिलिटी इशूज़ की बात की जाए तो हमारी भारतीय सभ्यता जो कि आयुर्वेद से जुड़ी है, होम्योपैथी से जुड़ी है, यूनानी सभ्यता भी जो है वो आपकी बॉडी को अंदरूनी तरह से हील करती है और आपकी बॉडी प्रेगनेंसी के लिए रेडी होती है। अब होता क्या है कि हम अपनी पद्धति को छोड़ करके बाहर की पद्धति पे इतना ज़्यादा रिलायबल हो रहे हैं और उनकी कीमत समझ रहे हैं, जबकि ये जो ट्रेडिशन हैं, जो हमारी सभ्यता है, वो बाहर में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जा रही है, चाहे वो योग हो, आपका बिल्कुल सात्विक भोजन हो, या फिर आपका प्रॉपर तरीके से आयुर्वेद को फॉलो करना हो। ये सब कुछ बाहर के लोग कर रहे हैं, लेकिन घर आपके खुद के जो इंडिया के लोग हैं उसके ऊपर कोई भी ध्यान नहीं दे रहे हैं, ना ही किसी तरह की उनके पास जानकारी है। तो आज इसी पॉइंट को आगे बढ़ाते हुए कि कैसे आप अपनी फर्टिलिटी को बूस्ट कर सकते हैं नेचुरली, उसके लिए आपको भारतीय सभ्यता की एक एग्जाम्पल के तौर पे एक चीज़ बताने वाली हूँ, उसको भी अगर आप फॉलो करिएगा तो आपकी प्रेगनेंसी जल्दी से जल्दी कंसीव हो सकती है। वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव है, प्लीज शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins my world पे बहुत बहुत स्वागत है। जब हम अपनी सभ्यता की बात कर रहे हैं तो आपको बहुत ही इजीली आयुर्वेद में एक उल्लेख किया जाता है जिसे हम लोग नाभि पूरण कहते हैं, यानी कि नेवल ऑयलिंग कहते हैं। नेवल ऑयलिंग क्या होती है? सिंपली आपके नाभि में तेल डालना और उसकी अच्छी तरह से मसाज करना आपके रिप्रोडक्टिव अंगों के जितने भी अगर ब्लॉकेजेस आपके फैलोपियन ट्यूब में बन रहे हैं, हल्की फुल्की है ब्लॉकेजेस या ज़्यादा है, या आपके यूट्रस में प्रॉपर तरीके से ब्लड का फ्लो नहीं जा रहा है, आपके ओवरीज में छोटे छोटे से सिस्ट बन रहे हैं जिसकी वजह से महिलाओं को पीसीओडी की समस्या हो रही है, महिलाओं को खुलकर के पीरियड नहीं आ रहे हैं, या फिर रिलेशनशिप करते समय उनको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, तो ये इतनी सारी जो समस्याएं हैं वो सब कुछ आपका एक चीज़ से, यानी कि ऑयल जो आप अप्लाई करते हैं अपने नेवल में, उससे आपके रिप्रोडक्टिव अंग हैं उनकी हेल्थ काफ़ी अच्छी बनती है और इसके लिए कोई लिमिटेशन नहीं है। आप चाहे तो इसका उपयोग कभी भी कर सकते हैं, लेकिन इसका बेहतर रिजल्ट आपको पीरियड जब आपका हो जाता है, पीरियड ओवर हो जाता है, उसके बाद ही आप इसका इस्तेमाल करें तो इसके बेहतर रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलते हैं। और दिन भर में कभी भी अगर आप इसको करेंगे तो उससे बेहतर रिजल्ट आपको रात में इसका असर ज़्यादा दिखाई देता है। तो आपको सिंपली क्या करना है कि नेवल ऑयलिंग के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ दो इस्तेमाल करना है आपको तेल का, जैसे कि कैस्टर ऑयल का इस्तेमाल करना सबसे बेहतरीन ऑप्शन होगा। कैस्टर ऑयल के अंदर इतनी सारी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि नेचुरली आपके रिप्रोडक्टिव अंगों को बूस्ट करती हैं।
दूसरा, अगर आपको ये अवेलेबल नहीं हो रहा है तो आप तिल के भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दोनों ही तेल आप इस्तेमाल करिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अदर तेल अगर आप अवॉइड कर सकते हैं तो बिल्कुल अवॉइड करें, लेकिन कोशिश करें कि ये दोनों तेल आपके रिप्रोडक्टिव अंगों के हेल्थ के लिए बेनिफिट होते हैं। आप चाहें तो सरसों तेल आपको इस्तेमाल करना है, लेकिन इसका बहुत अच्छा असर आपको नहीं दिखाई देगा। आप सिर्फ और सिर्फ इन दो तेलों का प्रेफर ज़रूर करेंगे। ड्रॉपर की मदद ले लेंगे और दो से चार बूंद अपने नाभि के ऊपर डालेंगे और हल्की हल्की आपको Fertility Massage करनी है। ये मसाज बिल्कुल जेंटल होना चाहिए, बिल्कुल सर्कुलर एरियाज में आपको कवर होना चाहिए, जो कि आपके नाभि के आसपास का जो हिस्सा होता है वहां पर आपको हल्के हल्के हाथों से मसाज देनी है। उसके बाद आपको गर्म टॉवल रखना है इसके ऊपर, ताकि जितना भी ऑयल का एब्जॉर्प्शन है वो आपके शरीर में अच्छा होता जाएगा। उसके बाद अपना अपना आराम से सो जाइए। लेकिन ये जो आपको रिलैक्स फील होता है, आपके जो मसल्स होते हैं वो भी काफ़ी रिलैक्स होते हैं, रिप्रोडक्टिव अंगों में काफ़ी अच्छी तरह से ब्लड का फ्लो जाता है, तो आपकी फर्टिलिटी बूस्ट होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ती हैं। जिन भी महिलाओं को हल्की फुल्की ब्लॉकेजेस आ रही है, ट्यूब्स की ब्लॉकेजेस आ रही हैं, उनके ट्यूब्स की ब्लॉकेजेस भी इस पद्धति से खुल जाएगी। तो आप एक बार विश्वास करके देखिए, अपनी जो सभ्यता है बहुत अच्छी सभ्यता है और आप अगर ग्रेजुअली इसका इस्तेमाल करते हैं तो विदाउट किसी मेडिसिन के आपकी ये बहुत हद तक फर्टिलिटी बूस्ट हो सकती है। अगर आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसका भी इस्तेमाल आपको डे बाय डे करना ज़रूरी है। लेकिन जिस दिन अगर आपका पीरियड आता है, पीरियड में अगर आप हेवी फ्लो में होती हैं तो उस टाइम पे आप इसका इस्तेमाल बंद कर सकती हैं। और जब अगर आपका पीरियड ओवर हो जाता है तब से लेके उसके बाद के दिनों तक आप किसी भी टाइम पे मतलब कोशिश करें कि रात में एक फिक्स टाइम रखें और आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। Hopefully this video helps you. Thank you so much for watching Twins My World.